खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। आप सभी को इस पंडाल में बैठे हुए संयुक्त किसान मोर्चा के सभी लोगों को, भाई बहनों को, बच्चों को मेरा नमस्कार। और आज जैसा कि मैं यहाँ पर आई हूँ, मेरा आने का जो एक यहाँ पर एक मोटिव था वो भी मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि देखिए, श्री गुरु तेग बहादुर जी, जिनको धर्म की चादर कहा जाता है और वो हिंद की भी चादर हैं, उन श्री गुरु तेग बहादुर जी ने हमारे धर्म के लिए एक वो शहादत दी है जो शायद आज तक मैं नहीं समझती हूँ कि हमारे लिए कोई धर्म को बचाने के लिए शहादत आई होगी। तो मैं ऐसे श्री गुरु तेग बहादुर जी को नमन करती हूँ। मैं एडवोकेट Anuradha Bharghav करनाल से हूँ और श्री गुरु तेग बहादुर जी का नाम घर घर पहुँचे, इस जीवन परिचय को हमारी युवा पीढ़ियाँ पढ़ें, ताकि जो मानव आयोग और जो मानव अधिकार हमें मिले हुए हैं वो श्री गुरु तेग बहादुर जी ने ही दिलवाए हैं। देखिए, उन्होंने हमें वो अधिकार दिलाए हैं, हम कोई भी पूजा कर सकते हैं, कोई भी धर्म अपना सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, क्योंकि आज गुरु श्री, जो गुरु तेग बहादुर जी ने आज धर्म के लिए शहादत ना दी होती तो शायद आज हम लोगों का जो धर्म है वो ना बच पाता। और देखिए, मैं ब्राह्मण जाति से हूँ और आज मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि हमारा तिलक और जनेऊ जो आज है श्री गुरु तेग बहादुर जी के कारण है। और आज हम खुली सांस ले रहे हैं, स्त्री स्वतंत्र है, वो भी श्री गुरु तेग बहादुर जी के कारण है। तो श्री गुरु तेग बहादुर जी से प्रेरित होकर मैंने एक मुहिम चलाई कि श्री गुरु तेग बहादुर जी का नाम घर घर पहुंचे और उनकी हर एक पीढ़ियों को पता चले कि धर्म के लिए उन्होंने शहादत दी। तो आज हम गुरु तेग बहादुर जी का एक प्रकाश पर्व करनाल में मनाने जा रहे हैं, डेरा कार सेवा में बहुत धूमधाम से। और उस, उस समागम में देखिएगा, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, चाहे वो मेरे दलित भाई हो, चाहे वो ब्राह्मण हो, सभी जाति के लोग सर्व सम्मेलन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो एक सनातन धर्म से ऐतिहासिक समागम करनाल में मनाया जा रहा है। और आज मैं आप लोगों को सभी को निमंत्रण पत्र देने आई हूँ। तहे दिल से सबसे पहले तो भारतवासियों के लिए मैं लख लख बधाइयाँ देती हूँ श्री गुरु तेग बहादुर जी के प्रकाश पर्व पर। और ये बताना चाहती हूँ कि हमारे करनाल वासियों के लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि श्री गुरु तेग बहादुर जी का प्रकाश पर्व अब की बार सनातन धर्म मना जा रहा है। क्योंकि देखिए, देश के अंदर जब भी नाम लिया जाता है तो कहते हैं सिखों के नौवे गुरु, वो पूरे इंसानियत के गुरु, धर्म के गुरु, वो हमारे पूरे भारतवर्ष के गुरु हैं। अब की बार उनका प्रकाश पर्व हमारे सनातन धर्म से गुरु तेग बहादुर ब्रिगेड की टीम मनाने जा रही है, जिसमें सभी धर्मों का समावेश होगा और श्री गुरु तेग बहादुर जी का सभी धर्म जो है वो बहुत धूमधाम से उस पर्व को मनाएंगे और आशीर्वाद लेंगे। मेरी आप सभी संगत से यही हाथ जोड़कर प्रार्थना है, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सभी लोग आए और उस पर्व में आकर गुरु तेग बहादुर जी का आशीर्वाद लें। वाहेगुरु जी का खालसा, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। और मैं चाहूंगी कि जो संयुक्त मोर्चा के जो प्रधान हैं और सभी पदाधिकारी हैं, मैं उनको एक निमंत्रण पत्र जो है वो देना चाहूंगी।
ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਡ ਲੈ ਲਓ, ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋ- ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ, ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਲੈ ਲਓ ਜੀ।
ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ।